हेलो अगेन, तो जो कॉस्पिटिक इंडस्ट्री है, वो करोडो रुपे की बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, जिसमें मैं और आप जैसे लोग बेवकूफ बनते रहते हैं, जैसे कि रीसेंट एक्जामपल है, रीसेंट एक्जामपल है, आई क्रीम, तो आई क्रीम, जब भी आई क्रीम को कुछ भी प्रिस्क्रीप्शन लिखती हूं है, अगर एक्षर मुझे पूछते हैं, माम आई क्रीम लिख दीजे, आई क्रीम होती ही क्या है, आई क्रीम जो है, वो बेसिकली नॉर्मल आपकी जो क्रीम है, उसका ही छोटा पैकिंग है, जिसके आप 10 टाम्स ज् एंटी एजिंग, similarly वही रेटिनॉल है, वही हालोरोनिक आसिड है, जिसको कि हम बड़े पैक में बेशते हैं, तो वह फेस एंटी एजिंग क्रीम हो गए, उसी कही छोटा पैक में बेशते हैं, तो आई क्रीम एंटी एजिंग हो गए, तो वाट कें यू दू, आपको अलग से आई क्रीम खरीदने की ज़रत नहीं है, वही फेस क्रीम जो आप फेस पे लगाते हैं, उसी को आप आई के एराउंड भी लगा सकते हैं, इट इस ता सेम थिंग, कुछ भी डिफरेंट नहीं है, अलग से पैसे मत वेस्ट करिए, तो आई क्रीम के पैसे बचाईए, और क् अच्छा फेस वाश और अच्छा नॉर्मल मॉइस्चुराइजर, और अगर ये वीडियो आपको इंफर्मिटिव लगता है, तो सब्सक्राइब, बाए!